नमस्कार दोस्तों, राष्ट्रीय हिंदू परिषद ने मोदी जी के परम फैन Akshay Kumar को थप्पड़ मारने का खुला चैलेंज दे दिया। ऐलान किया गया है कि जो भी Akshay Kumar को थप्पड़ मारेगा उसको 10 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। असल में दोस्तों, राष्ट्रीय हिंदू परिषद की ये नाराजगी Akshay Kumar की फिल्म ओ माय गॉड 2 को लेकर है। दरअसल फिल्म के कुछ सीन्स पर संगठन ने आपत्ति जताई है और फिल्म से उन्हें हटाने की मांग भी की है। ये ऐसे सीन्स हैं जिनमें Akshay Kumar शिवजी की ड्रेस में कचौड़ी खरीद रहे हैं, तो कहीं एक सीन में वो गंदे नाले के पानी में नहा रहे हैं। संगठन का कहना है कि ये सब करके Akshay Kumar ने हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाई है और इससे भगवान शिव का अपमान भी हुआ है। इसको लेकर संगठन के पदाधिकारियों ने ऐलान किया था कि जो भी Akshay Kumar के मुंह पर थप्पड़ मारेगा या उनके चेहरे पर थूकेगा उसको 10 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। साथ में अगर किसी थिएटर में फिल्म रिलीज होती है तो उसमें आग भी लगा दी जाएगी। दोस्तों, देश के अलग-अलग शहरों में Akshay Kumar की इस फिल्म का विरोध हो रहा है। आगरा में इसके खिलाफ प्रदर्शन चल रहा है। उधर वृंदावन की साध्वी है एक ऋतंभरा, ये कह रही हैं कि ये तो हिंदू धर्म की शिथिलता है जिस वजह से बॉलीवुड बार-बार ऐसा दुस्साहस कर रहा है। अगर बॉलीवुड किसी और धर्म के इष्ट पर टिप्पणी करने लगे तो नारे लगने शुरू हो जाएंगे। पहले भी ऐसा हो चुका है कि फिल्म में देवी देवताओं का अपमान किया गया है। आस्था के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी अक्षय का विरोध हो रहा है। बाबा बवंडरनाथ नाम के इस पेज से पोस्ट किया गया है कि पुजारियों के घर से बलात्कारी होते हैं। आखिर क्यों हमेशा सनातन धर्म को ही ये फिल्म वाले गलत तरीके से दिखाते और बताते हैं? देश में सनातनी इतने कमजोर हो गए हैं क्या कि इस तरह की फिल्मों को चलने दें और शांति से रहें? मैं इस फिल्म का विरोध करता हूं और Akshay Kumar ये जान लें कि अगर देश की जनता आपको प्यार देके बुलंदियों पर पहुंचा सकती है तो तुम्हारे इस हिंदू विरोधी बातों को सुन के गिराने में भी वक्त नहीं लगाएंगे। दोस्तों, ये फिल्म सेक्सुअल अवेयरनेस को लेकर बनाई गई है। सेंसर बोर्ड ने इस फिल्म को ए सर्टिफिकेट भी दे दिया है, यानी कि 18 साल से कम उम्र के लोग इसे नहीं देख सकते हैं। इसलिए पहले भी इस फिल्म को लेकर विवाद चल रहा था, लेकिन ए सर्टिफिकेट मिलने के बाद इसका विरोध और ज्यादा तेज हो गया। लेकिन हर फिल्म का बॉयकॉट करने वाले एमपी के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा का इस पर कोई बयान नहीं आया। दरअसल उनकी भावनाएं पार्टी हित देखकर ही आहत होती हैं। भावनाएं किसी हीरोइन की बिकनी को देखकर आहत हो जाती हैं, शाहरुख खान, सलमान खान या फिर आमिर खान पर आहत हो जाती हैं और फिल्म के बहिष्कार का फरमान भी जारी कर दिया जाता है। लेकिन यही हरकत अगर Akshay Kumar जैसे परम मोदी भक्त करते हैं तो सिर्फ हिंदुओं की भावनाएं आहत होती हैं, नेताओं की नहीं। इस पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।